नमस्कार दोस्तों, चाणक्य की जयपुर ब्रांच में मैं आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरा नाम है डॉक्टर श्याम जांगीड़। आज जिस टॉपिक को लेके मैं आपके सामने प्रस्तुत हूं वो है राजस्थान बजट दो हज़ार तेईस दो हज़ार चौबीस। तो चलिए आइए जानते हैं राजस्थान बजट दो हज़ार तेईस चौबीस में इस बार क्या प्रावधान किए गए हैं, किन मुख्य बातों पे केंद्रित रहा है इस बार का बजट। दोस्तों अब बात करते हैं कि इस बार के बजट की थीम क्या है। तो थीम है दोस्तों बचत, राहत, बढ़त। इस चीज़ को आप लगभग सभी जितनी भी घोषणाएं बजट में हुई है सब में देखेंगे कि ये थीम आपको परिलक्षित होती हुई दिखाई देगी। तो अब बात कर लेते हैं कि इस बार के बजट के मुख्य बिंदु क्या रहे। तो सबसे पहली जो चीज़ थी वो थी सामाजिक सुरक्षा। सामाजिक सुरक्षा पर फोकस रहा है पूरा बजट। लगभग बजट का बावन प्रतिशत भाग जो है सामाजिक सुरक्षा पर खर्च होगा। इसके अलावा इस बार फिर से कृषि बजट अलग से प्रस्तुत किया गया है। दो नीतियां जारी की गई हैं, यूथ पॉलिसी दो हज़ार तेईस और बायोटेक्नोलॉजी पॉलिसी दो हज़ार तेईस। ये दोनों के बारे में डिटेल जानकारियां तो गवर्नमेंट बाद में जारी करेगी। इसके अलावा राजस्थान में खेल की अवसंरचना विकास के लिए Salim Durani boarding sports school खोलने की बात की गई है। मेजर ध्यानचंद स्टेडियम स्कीम का दायरा बढ़ाया गया है। एक एक स्कीम है जो अपने आप में एक नया प्रयोग माना जाएगा, मिनिमम गारंटी स्कीम जारी की गई है। गिग वर्कर्स को लेकर कई प्रावधान किए गए हैं। तो ये बजट के मुख्य बिंदु रहे हैं दोस्तों। अब हम एक एक कर बजट की घोषणाएं और उसके प्रावधानों के बारे में बात कर लेते हैं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आइए बात करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के बारे में। इस एक्ट के तहत राजस्थान गवर्नमेंट ने लगभग तीन हजार करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है और उस उसके लिए एक योजना बनाई गई है, मुख्यमंत्री निःशुल्क अन्नपूर्णा योजना। इसके अलावा इस बार घरेलू इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन जो है इसमें पहले पचास यूनिट तक फ्री बिजली मिलती थी, अब उसका दायरा बढ़ा के सौ यूनिट कर दिया गया है। ऐसी बातें जब भी आएंगी ना तो आप अपने एग्जाम के लिए पहले कितना था और अब कितना हो गई, दोनों डेटा को आपको याद रखना है क्योंकि कोई भी डेटा आपसे पूछा जा सकता है। इसके अलावा Rajiv Gandhi scholarship scheme academic excellence के लिए है, उसमें का दायरा भी बढ़ा दिया गया है। पहले इसमें दो सौ स्टूडेंट्स का सिलेक्शन होता था, अब पाँच सौ स्टूडेंट्स कर दिए गए हैं। इसके अलावा मुख्यमंत्री अनुप्रति जो योजना है उसमें भी स्टूडेंट्स का दायरा बढ़ा दिया गया है। पहले पंद्रह हज़ार स्टूडेंट ही हम सेलेक्ट करते थे, अब तीस हज़ार किया करेंगे। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं यूथ पॉलिसी पर। यूथ पॉलिसी के तहत सरकार ने ये घोषणा की है कि वो youth development and welfare fund का गठन करेगी और उसके लिए पाँच सौ करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। और इस पाँच सौ करोड़ को भी तीन भागों में बांटा गया है दोस्तों। पहला दो सौ करोड़, फिर दो सौ करोड़, फिर सौ करोड़। तो जो पहला दो सौ करोड़ है उसमें सरकार ने कहा है कि ये शिक्षा और छात्रवृत्ति के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। दूसरा जो दो सौ करोड़ का प्रावधान है उसमें यह कहा गया है कि ये स्किल डेवलपमेंट और रोजगार के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। और तीसरा समग्र व्यक्तित्व विकास के लिए इस्तेमाल होगा। इसी के साथ ही दोस्तों, सरकार ने हर एक संभाग स्तर पर Salim Durrani boarding sports school खोलने की घोषणा की है। तो अब आपके लिए Salim Durrani as a personality भी इंपॉर्टेंट हो गए हैं, तो आप इस तरह पढ़ना इसको। दोस्तों, मेजर ध्यानचंद स्टेडियम निर्माण स्कीम जो पहले से ही चल रही थी, उसमें पहले जो मैचिंग फंड गवर्नमेंट उपलब्ध कराती थी वो सिर्फ पच्चीस लाख हुआ करता था, उसको बढ़ाकर अब एक करोड़ कर दिया गया है। इसके अलावा सरकार ने चिरंजीवी योजना, जो अपने आप में राजस्थान मॉडल जो शब्द है इसको पॉपुलराइज करने में चिरंजीवी योजना का बड़ा योगदान है, इस योजना का दायरा बढ़ा के सरकार ने दस लाख से पच्चीस लाख कर दिया है दोस्तों। इसके अलावा चिरंजीवी दुर्घटना बीमा योजना का दायरा भी बढ़ा दिया गया है, जो कि पहले पाँच लाख था, अब दस लाख कर दिया गया है। इस, इसके साथ ही सरकार ने गिग वर्कर्स के लिए भी बहुत सारे प्रोविजन किए हैं, जिसमें गिग वर्कर्स के लिए एक्ट बनाया जाएगा, गिग वर्कर्स के वेलफेयर के लिए एक बोर्ड का गठन होगा, गिग वर्कर्स के वेलफेयर के लिए एक फंड का गठन भी किया जाएगा, जिसमें दो सौ करोड़ का प्रावधान किया गया है। सरकार ने पहले से वाल्मीकि कोष गठित किया हुआ था दोस्तों, उसमें पहले बीस करोड़ रुपए का प्रावधान होता था, अब उसका प्रावधान बढ़ाकर लगभग सौ करोड़ रुपए कर दिया गया है। इसके अलावा सरकार ने घोषणा की है कि राजस्थान में गोल्फ टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर की गोल्फ फैसिलिटी बढ़ाई जाएगी, जिसमें तीन मुख्य जगहों के नाम दिए गए हैं, उदयपुर, जोधपुर और माउंट आबू सिरोही। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा सरकार ने Mahatma Gandhi minimum guarantee scheme जो लॉन्च की है, उसमें मिनिमम एक हज़ार रुपये की पेंशन देने का प्रावधान किया गया है, जिसमें old and old age person को शामिल किया गया है, दिव्यांग को शामिल किया गया है, एकल नारी यानी विधवाओं को शामिल किया गया है। अंत में जाते जाते मैं आपको उन कुछ संस्थाओं संस्थानों के नाम बता देना चाहता हूं जो घोषणा की गई है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे माइनिंग यूनिवर्सिटी जो है कोटा संभाग में स्टेब्लिश की जाएगी। अभी गवर्नमेंट ने ये नहीं बताया है कि किस जगह पे, बजट में सिर्फ ये लिखा है कि कोटा संभाग, तो आप कंफ्यूज नहीं करना कि कोटा शहर है, हालांकि हो सकता है कोटा में ही स्टेब्लिश हो, पर अभी बजट में कोटा संभाग लिखा गया है। इसके अलावा महात्मा गांधी दिव्यांग विश्वविद्यालय जोधपुर में स्टेब्लिश किया जाएगा। A P J Abdul Kalam institute of biotechnology जो है जयपुर में स्टेब्लिश किया जाएगा। राजीव गांधी जी के नाम पर राजीव गांधी एविएशन यूनिवर्सिटी जो है जयपुर में स्टेब्लिश की जाएगी दोस्तों। तो ये सारे फैक्ट्स और सारी घोषणाएं, जितनी भी स्कीम्स हैं, सब आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। हमारे चैनल के लिए अपना प्यार यूं ही बनाए रखिए और हमसे जुड़े रहिए। धन्यवाद।